जिस रोज से देखा है उसको हम शमा जलाना भूल गए।
Hey everyone, welcome to Glam Up. एक ऐसी एक्ट्रेस जो करती है खुद से सबसे ज़्यादा प्यार और जिनके सिल्की सिल्की लंबे लंबे हैं बाल, वो जिनके इनोसेंस के दीवाने हैं उनके फैंस, लेकिन वो दीवानी है अपने पेरेंट्स की। आज हम उसी क्यूट सी एक्ट्रेस Hiba Nawab की life, controversies, commitments and struggles और उनसे जुड़ी हर वो पॉसिबल बात आपको बताने वाले हैं जो एक फ़ैन होने के नाते आप सभी को पता होनी चाहिए। तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखें। Hiba Nawab का जन्म चौदह नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को यूपी के बरेली शहर में हुआ था। उन्होंने अपनी schooling Bishop Conrad senior secondary school Bareilly से कंप्लीट की। वो हमेशा से लॉयर बनना चाहती थी, लेकिन उनकी किस्मत ने टर्न ले लिया और वो एक्टिंग और मॉडलिंग की दुनिया में आ गई। वो अपनी लाइफ में काफ़ी फॉर्चुनेट रही हैं। मात्र बारह साल की उम्र से ही उन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत कर दी थी।
Yes, अब आए।
मुझे कुछ करना होगा। अगर पापा को पता चल गया तो? नहीं, मैं तो उन्हें अपना मुंह ही नहीं दिखा सकती।
दो हज़ार आठ में फिर कोई है शो में उन्हें फर्स्ट टाइम टीवी पर देखा गया था। उसके बाद वो काफ़ी शोज़ में नज़र आई, जिनमें से सात फेरे सलोनी का सफ़र, लो हो गई पूजा इस घर की, क्रेजी स्टूपिड इश्क कुछ नाम है। इन सभी शोज़ में ज़्यादातर उन्हें बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट ही देखा गया था, जिनमें से चैनल we के क्रेजी स्टूपिड इश्क शो में अनुष्का अटवाल के किरदार ने उन्हें पहचान दिलाई। एक्टिंग फील्ड में आ जाने की वजह से उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन बरेली से ही कॉरेस्पॉन्डेंस के थ्रू कंप्लीट की। ईयर दो हज़ार पंद्रह में उन्हें पॉपुलर टीवी शो ये रिश्ता क्या कहलाता है में स्पेशल अपीयरेंस में भी देखा गया था, लेकिन स्टार प्लस के ही शो तेरे शहर में अमाया माथुर के किरदार ने उन्हें इतनी पॉपुलैरिटी दिलाई कि उसी साल उन्हें मोस्ट स्टाइलिश फीमेल दो हज़ार पंद्रह के अवार्ड से भी नवाजा गया। इस शो में उनके इनोसेंस से मैच्योरिटी तक के सफ़र ने उन्हें एक अलग ही पहचान दिलाई और पहली बार उन्हें रियल लाइफ में टीवी शो के नाम से ज़्यादा पहचाना जाने लगा। और फिर यंग हिबा को मेरी सासू माँ, भाग बकुल भाग, जीजाजी छत पर है जैसे कई शोज़ में भी कास्ट किया गया। लेकिन क्यूट एंड बबली नेचर की हिबा को जीजाजी छत पर है कि इलायची के रोल में हद से ज़्यादा पसंद किया गया और उनकी फ़ैन फॉलोइंग ट्रिमेंडसली इंक्रीज़ होती चली गई। हिबा अपने पेरेंट्स के सबसे ज़्यादा क्लोज़ है और वो उनसे एक दोस्त जैसी बॉन्डिंग शेयर करती है। अपने स्कूल डेज से ही वो काफ़ी कल्चरल प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट किया करती थी। वैसे हिबा अपनी फिटनेस को लेकर हमेशा से ही काफ़ी कॉन्शियस रही है। वो डेली मॉर्निंग में उठकर एक्सरसाइज करना और एक एप्पल खाना कभी नहीं भूलती। हिबा का मानना है कि लाइफ टाइम हमारी बॉडी ही हमारा साथ देती है, तो फिर उसकी केयर करना ही हमारी सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए।
एंड सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि वो सेल्फ ऑब्सेस्ड पर्सन है जो वो खुद एक्सेप्ट भी करती है। अपने घर के हर रूम में, शूटिंग रूम में, हर तरफ उनकी फ़ोटोज़ ही फ़ोटोज़ है जिसे वो बार बार निहारना पसंद करती है। साथ ही उन्हें अपने घर और वर्किंग एरिया को ऑर्गेनाइज्ड रखना एंड डेकोरेट करना बहुत अच्छा लगता है। हिबा कहती है कि जहाँ हम काम करते हैं और रहते हैं वो जगह हमेशा हेल्दी और पॉजिटिव रखनी चाहिए एंड इसी वजह से वो कहती है कि वो इंटीरियर डिज़ाइनर भी बन सकती थी या फिर आगे जाकर हो सकता है कि बन भी जाए। साथ ही हिबा को सॉफ्ट टॉयज़ का बहुत शौक है और पिंक कलर्ड एम्बियंस उन्हें काफ़ी अट्रैक्ट करता है। चाहे रूम हो या वर्क प्लेस, हर तरफ पिंक कलर उनकी लाइफ में ज़रूर देखने को मिलेगा। वैसे वाइट और ब्लैक कलर भी उनकी फेवरेट्स की लिस्ट में शामिल है। उन्हें हेलो किटी और पिकाचू से बहुत प्यार है। बात करें उनके अफेयर्स की तो हिबा का नाम मेरी सासू माँ में उनके को स्टार रहे पल्लवी पुरी के साथ जोड़ा गया था। उसी से रिलेटेड एक कंट्रोवर्सी हिबा की लाइफ में रह चुकी है। एक्चुअली हुआ यूँ था कि मई दो हज़ार सोलह में मेरी सासू माँ शो में हिबा की को स्टार रही आंचल खुराना ने हिबा और पल्लवी पुरी के सेट्स पर इंटीमेसी के रूमर्स उड़ा दिए थे, जिस वजह से सेट पर मौजूद सभी क्रू मेंबर्स के बीच प्रॉब्लम क्रिएट हो गई थी। फिर हिबा को जब ये बात पता चली तो उन्होंने डायरेक्टली आंचल के रूम में जाकर उन्हें सुनाना स्टार्ट कर दिया था और तब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी और डायरेक्टर एंड प्रोड्यूसर्स को वहां जाकर दोनों को समझाकर कंट्रोल करना पड़ा। वैसे हिबा को गुस्सा बहुत ही कम आता है और उनका चुलबुला सा नेचर उन्हें सबकी फेवरेट बनाता है। उन्हें समोसे, राजमा चावल खाने का बहुत शौक है। वैसे एक वियर्ड सी हैबिट हिबा में मौजूद है और वो है मिरर में खुद का रिफ्लेक्शन देखकर खुद से बात करने की आदत। साथ ही स्किन एलर्जी हो जाने की वजह से हिबा ऑफ सेट्स पर एसेसरीज और ऑर्नामेंट्स पहनना भी अवॉइड करती है। लास्टली हिबा को JijajiChhatParHai शो में Elaichi के किरदार के लिए इतना पसंद किया गया था कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड भी उन्हें मिल चुका है।
लाइफ में टंटे हो रखे हैं और लाइफ में टंटे हो रखे हैं, वैसे लाइफ में टंटे हो रखे हैं।
तो ये थी आप सभी की फेवरेट चुलबुली सी और इनोसेंट सी एक्ट्रेस Hiba Nawab की लाइफ स्टोरी। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके और इस वीडियो को लाइक कर कर ज़रूर बताना। साथ ही अपनी नेक्स्ट सेलिब्रिटी रिक्वेस्ट भी हमें कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.
क्योंकि तुम ही हो। गुलाबी आंखें जो मेरी देखी, शराब ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यार, संभालना मुश्किल हो गया। धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से मेरे दिल को चुराना। उसने एक बात की कुछ ऐसे ढंग से सपने दे गया हजारों रंग के, बह जाओ जैसे मैं हार के, और चूमे वो मुझे प्यार से। तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना। So, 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 this song is for you people. Hope you enjoyed it and lots of love from my side. Mwah, mwah, mwah.